आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ वर्सों में भारती रक्षा व्योस्था को और अधिक ससक्त बनाने की दिश्टिशे सरकार ने कई महत्पूर्ण कदम उठाये हैं इसमें से कुछ प्रमुख हैं चीफ आप डिफेंस स्टाप के पद का स्रिजन इसी प्रकार डोमेस्टिक प्रोकूर्मेंट के लिए 68% कैपितल प्रोकूर्मेंट बजट का आबंटन और FDI कैप का 74% तक बढ़ाना यह कई ऐसे महत्पूर्ण कदम सरकार में उठाये हैं भारती रक्षा विवस्था को मजबूत करने के लिए इसी दिशा में भारती सेनाओं को विश्वकी बेहतरीन सेना बनाने के लिए उस द्रिशी से आज कैपिनेट कमेटी आउन सेक्योर्टी ने भी एक एतिहासिक फैसला किया है आज का अगनिपत नामक एक ट्रांस्फार्मेटिव योजना हम ला रहे हैं जो हमारी आर्ण्फोर्सेट में ट्रांस्फार्मेटिव चेंजेज लाकर उन्हें फुली माडर्न और वेल इक्विप्ट बनाएगी है अगनिपत योजना में भारती नौजवानों को बतार अगनिवीद आर्ण्फोर्सेट में सेवा का उसर प्रदान किया जाएगा है आप सब मेरी इस बात से जरूर सहमत होंगे कि संपूर्ण रास्ट खास्तों पर हमारे नौजवान आर्ण्फोर्सेट को सम्मान के नजरिये से देखते हैं अपने जीमन काल में कभी न कभी प्रतेक बच्चा सेना की वर्दी धारन करने की वो तमन्ना रखता है अगनी पठ योजना के अंतरगत यह प्रयास किया जा रहा है कि इंड़न आर्ण्फोर्सेट का प्रोफाइल पूरी तरह से यूथफुल हो यूथफुल प्रोफाइल से यह फाइदा भी होगा कि उन्हें नई नई टेक्नोलोजी के लिए आसानी से ट्रेन किया जा सकेगा और उनकी हेल्थ और फिटनेस का लेबल भी काफी बहतर होगा साथियो इस अगनिपत्य योजना से एंप्लाइमेंट अपारिशुन्टी बढ़ेंगी और अगनिवीर सेवा के दोरान अरजिती स्किल्स यम एक्सवेरियंस उन्हें विभने शेत्रों में एंप्लाइमेंट भी प्राप्त कराएगा और इससे भारती अर्थवेवस्था को भी हायर स्किल्ड वर्क फोर्स की उपलब्धता होगी जो प्रोड़क्टिविटी गेन और ओभराल जीडिपी ग्रोथ में सहायक होगी अगने वीरों के लिए एक अच्छी बे पैकेश चार साल की सेवा के बाद इग्जिट पर सेवा निधी पैकेश युम एक लिबरल डेथ और डिसेवेल्टी पैकेश की भी बेवस्था की गई है मित्रो प्रिलनबरी जिमार्क हमारी तरफ से इस योजना के बारे में यही था इसकी डिटेल्ड जानकारी अभी आपको प्रजेंटेशन भी होगा ना प्रजेंटेशन के भी मादनम से दी जाएगी और हमारे तीनों सर्विसेज के चीफ जिनका की मिश्वर भतनागर ने अ आप अरुपास जितने हैं